नमस्कार, जैगो माता, कावेदा विलनेस कंपणी के यूट्यूब चैनल पर मैं सुने से टोले आप सभी का स्वागत करता हूं कावेदा विलनेस कंपणी देशिगाई के पंचगे उत्पादों को अपनी 1000 से बिजादा कुशल और अनुभो संपन सेल्स्टिम दोरा लोगो तब पहुंचाने का कारी कर रहे हैं आप भी इस कार में जूड़ जाइए और देशिगाई के पंचगे उत्पादों को नई उचाई तक ले जाने में हमें सहयोग दीजिए आज हम देशिगाई से प्राप्त पंचगे उवे के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिसमें दूद, दही, घी, गोमूत्र और गोबर का रस इन पांच चीजों का समूँ हैं जिसे पंचगे उवे घृत कहते हैं जो सेकडो रोगों की सरल चिकिस्सा है और यह वैग्यानिक परेक्षनों से भी पारित है त्वच्या से लेकर हड्डिय तोग जो भी बिमारिया शरीर में होती है वे सब पंचगवे द्वारा नस्ठ हो जाती है अस्टांग रदयम, वागबट सहीता, चरग सहीता, सुसुत सहीता आधी भारतिय गरंतों में भी पंचगवे को सर्वस्रिष्टा आउश्यदी के रूप में उलेक किया गया है यह प्रतिकारक्षमता बढ़ा कर कोश्यकाओं को उर्जा देता है दिमाग, हट्डिय और मास पेशियों में मजबूती प्रदान करता है रदैरो, कैंसर, टीबी, लक्वा, आधी अनेको विकारों में भी लाबदाई है पंचगवे को उर्जा की बढ़ोतरी और शारीट विकास के लिए भी उपियूपता है पंचगवे घ्रित इसमें दूर और धही है जिससे हमें कैल्सियन, विटैमिन, प्रोटीन, आयोडिन, मिन्रस आधी भरपूर मात्रा में मिलते हैं गोवित यानी घी जिसके अंदर कैल्सियन, विटैमिन A, D और E पाए जाते है जो शारीग विकास के लिए बहुत ही फाइदेमन है गोमुत्र में कैल्सियन, मैंगिनीज, मैंगनेशियन, सल्फर, आयरन, आधी शरीर के लिए जो पोशक तत्वा है वो भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं गोरस जो गोबर के रस्य निर्मित है जो त्वचा संबंदी सभी रोगों में लाबदाई है विटामिन B12 के गोनों से यूप्त गोरस, एंटिवैक्टरियल और एंटिफंगल, एंटिसेप्टिक है इतने सारे गोनों से भरा पंचगवे घ्रीद गरम दूद में मिलाके अच्छे से घोल के पी सकते हैं बच्चों को गरम दाल में या चावल के साथ ब्याब दे सकते हैं, जिससे उनके पोशन के लिए ज्यादा से ज्यादा उप्योग हो सकता है जोडों के दर्थ के लिए पंचगवे घ्रीद गरम दूद में मिलाके खड़े होकर पीने से रहात मिलती हैं तो रोधाना सेवन करना ना भूले पंचगवे घ्रीद अधिक जानकारी के लिए हमारे कस्तमर केर नंबर डबल सेवन त्री एट फोर पाई डबल सेवन नाइन पर आप संपर्कर कर सकते हैं या www.kaoveda.in इस वेबसाइट पर भी आप देख सकते हैं हमारे कावेदा विल्लेस के यूटूब चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक और शेयर अवश्य करे धन्यवाद जैगो माता जै कावेदा